हम लोग वीडियो की सुरुवात कर रहे हैं जोड़ा फाटक से और यह देख सकते हैं दुकाने और इधार है मेरा बगल में यह मंदीर अनुमान मंदीर जाए बजरंग बजी जा रहे हम लोग पुराना बज़ा धनबाद की तरफ इधार अगल बगल है नर्सिंग हो अब आया साइड में देखाता हूं आपका आप पुपल्याप नर्सिंग हो इसा देखेने साइड में है जन जोटी ने तराला है तक्ते मंदीर परसेद मंदीर नबाद को देखेंए इसा है कुछ कि इधर भी उची-उची मारते बन नहीं है अधर राइस साइड में मेरा राम मंदीर जगुवार का भई नल फिटिंग ले सकते हैं इधर पाक्ते पुत्रा नर्सिंग हो इसा देखेंग में इधर होस्पिटल है इधर ताहिने साइड में भी है मेरा सक्ती नर्सिंग हो इसा है जटरी फेब्रीक है जटरी फेब्रीक इधर से आप राइट साइड से मने चांड चले जाएगा बहुत हीरा पूर लिकल जाएगी यह रास्तर मस्त मार्केट है अगल बगल में दुकाने आपको जो भी जरुफत की सामाने है यहां से खरीश सकते हैं आप यह देख्या फुरह मुस्त ने का घ्ता घड़ा भी अधर घड़ा ले सकते हैं अभी ठंडी है जरुफत नहीं पड़े घड़ा का है अब हम लोगा अगा पाने चंकी के पास में इधर जाएंगे हम लोग यहां चोवाल सब लगा हुआ रहता है इधर फल दुकाने है यह दुकाने है देख सकते हैं यह पुराना बजार आ गए हम लोग यह अरे मंदीर है पुजन सामगरी भी ले सकते हैं इतर से देख जय बजरंग वली अच्छी भीड रती इधर पुराना बजार ऐसे भी परसिद्ध है यह पुराना बजार मतलब बहुत ही पुराना बजार है कर देख सकते हैं मैं आपको मोटो ब्लोक करके देखा रहा हूं यह और आज गुरुव आ रहे हैं तो आज आपको आज के दिन बहुत ही सस्ता कपड़ा मिलेगा यह देख सकते हैं इसा सब खरिद्दार का भीडू मड़ पड़ी है इधर और आपको यहां पूछना नहीं पड़ेगा कि कपड़ा का क्या रेठ है खुद बखुद हो लोग बताएंगे आपको बोलते रहते हैं जिस्ते के आपको पता चल जाएगा क्या रेठ है इधर चप्पल भी आया हुए देखा तो मैं यह देखिए इधर बाया साइड में मेरा क्रिप एक सो में एक सो में बोल रहा है इधर इधर भी है देखिए यह लगा हुआ दोनों साइड में आपका मार्केट अरे बासुरी वाला सिंगार वाटिका है आप लोग दनबाद मार्केट को तो जानी रहे होंगे यहां के लोग इसकित का इससा है बीड भाले में गाड़ी चलाना बहुत ही मुश्किल होता है इधर बहुत ही ज्यादा भीड है अब मोटो ब्लोगिंग करने में दिक्कत वती है तोड़ा पूरा समान यह देख सकते हैं लगा हुआ यह कपड़े अब देखें रस्सी का दुकाने भी है इधर रस्सी करीच सकते हैं चले जाईएगा सबजी मार्केट इधर से अइसे इधर मेरा राइट साइड में है बजरंग बली का मंदीर जाय वजरंग बली की कि अदेखते हैं कि क्या क्या है और कपड़ा की दुकाने इधर कमेंट करके आप लोग बताईएगा कि आप लोग को मैं कैसे दिखाऊं रेज पूछ करके बताऊं कि ऐसा ही इधर भी देखिए कपड़ा दुकाने इधर कि अधर के दुकाने अज गुरुवार है तो बहुत सारे कपला का ज्यादा विक्री होता है इधर गुरुवार को बहुत भीड़ रहती है क्योंकि सस्ता मिलता है गुरुवार के दिन में मेरा राइट साइड भी मैं दोनों तरफ एक साथ नहीं देखा पा रहा हूं कि देखिए कंबल कभी दुकाने आए इधर भी देख सकते हैं अधर लगा हुआ है मार्केट इस साइड में भी दोनों साइड में भई इधर से आप पुराना रेलवे स्टेशन की तरफ चल करने का रास्ता ऐसे करके अरे बाएं साइड से डियेवी की तरफ लिकले हैं अगर में रोड इधर से और हम दो जाएंगे इधर रेलवे स्टेशन और आजान चर रहा है हमारे मुस्लिम भाईयों का कि अधर से राइट से स्टेशन के साउट साउट अपको मारकेट ही मारकेट इधर इसे मारकेट उदर भी है मैं उदर देकिन ले नहीं जाओंगा आपको क्योंकि बहुत ज्यादा और सक्री गली हैं भीड़बार रहेगी है इधर से हम लोग चले गएं देखिए एस्टेशन आज आएंगे साउट साइट का तो यहां से अब हम लोग यू टर्म लेंगे अब वह देखिए इस्टेशन है उधर कि मार्केट लगी हुई आप एस्टेशन तरब से आईएगा साउट साइट से तो इधर लगा हुआ है मार्केट गर्म कपड़े बिखेज बहुएं इधर मैं रूक करके आपको नहीं बताओंगा रिट ने पूछँंगा मैं और सब अपने ही यहां पता चल जाइगा क्योंकि वह बेचने वाले सब बोलते रहते हैं इसलिए मैं नहीं बताऊंगा इस साइड में वर्क भी है अंडर ब्रीज का अधर से माए साइड में मेरा है इधर जो दिखा रहा हूँ उदर सब्सक्री खरीच सकते हैं इधर अंदर जाएंगे मचली मार्केट भी है देखाऊंगा कभी मचली मार्केट को मैं बना करके वीडियो उसका अभी साम ढल रही है इधर देखिए काम प्रोग्रेस में है वर्क का अंडर व्रीज का उसके बाद आपको पुराना बजार नहीं गुसना पड़ेगा अंडर वीज से ही काम चल जाएगा और इधर से भी को स्विधा पड़ेगे खाली रहती है रो जो बजार तरफ से नहीं आना पड़ेगा कि कुदर भीड़ भार रहती है इधर से आप लोग यदि दाहिना साइड जाएंगे तो आप लोग चले जाएंगे बैंक मोड की तरफ आप लोग को जाना है बाएं साइड में कौन सा टावर है भाई ये सीजी अन्टावर ही है कमेंट करके बताना दोस्तों वीडियो कैसी लग रही है इधा देखाता हूं मैं ये कंबल की दुकाने की है ऐसे लगी हुए इधर सस्ती मिल रही है आज कल इधर भी लगी हुए है इधर हम लोग सीधा जाएंगे पाने च शरिददारी करते करते भूक लग जाये तो आप यहां आपका चोमिंग विए अभी खा सकते हैं अज्पर लगा हुआ है साइड में दखाता हूं मैं लिगाने तो हूँक्द राइक साइड में मेरा पूरा चोपार्टी लगा हुए है आप मन पसंद की चीजे यहां खा सकत चोमंग हुआ, डोसा हुआ, इदली हुआ, चाट, लिख्ती चोखा, इस सब मिल जाएगी आपको सब तरह काईटम यहाँ यह है यह है पानी टंकी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो, लाइप किजिएगा, शेर किजिएगा, अपना फैमली और फ्रेंट के साथ में, और हमारे चैनल पर यदिन नए हैं, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिएगा, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए, बुझ बाए, जाए हिन